नमस्कार दोस्तों मैं सब्सक्राइब करता हूँ सुफलता के सारी यूटूब चानल पर तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप बीग ली करिंट अफ़ेस की वीडियो चल रही है तो उसी के अंतरगत ऑक्टूबर मंत के लिए यह बीग ली करिंट अफ़ेस की वीडियो का पार्ट टू है सेकंड बीग में ऑक्टूबर के जितने भी इंपोरेंट करंट अफ़ेस बनते हैं उसको हमने इस वीडियो में पूरी तरह से कवर किया है जो कि आपके आने वाले एक्जाम की द्रस्टी से बहुत ही ज्यादा इंपोरेंट है इसलिए वीडियो को सुरुआ जाली वीडियो का पैटन रहता उसी तरह से ब्सक्राब करेंगे एमपोरेंट डे के बारे में 5 अग्टूबर को ओंनाे गया वर्ल्ड टीचर्ष डे ठीक है वर्ल्ड businessman कream क्या थी तो टीचुच फीट्च गया रेमेज की ढवल्ल Teachers Day और जो मना जाता है National Teachers Day वो मना जाता है 5 September को । यह अलग है वो अलग है 5 October 5 September ठाँ ठीक kah 5 September को मना जाता है National Teachers Day वो मना जाता है हमारे पहले उपराष्रे पती Dr. Sarpallit Rada Krasnan की जैन्ती पर ठीक कही है टीक कही है 8 October को 88th Indian Air Force Day मनाए गया क्योंकि 1932 में ही 8 October को Indian Air Force की स्थापना हुई थी इसलिए 8 October को मनाए जाता है Indian Air Force Day अच्छा एक important current affairs बनता है कि हाल ही में जो राफेल विमान है उसको उड़ाने वाली पहली महीला पाइलेट कौन बनी है तो यह होगी Lieutenant Sivangi Singh ठीक है Lieutenant Sivangi Singh Air Force की अगर बात हो रही है तो Chief of Air Staff कौन है तो वह है राकिस कुमार सिंग भत हो रही है और Vice Chief of Air Staff यह भी कभी कोशन आजाता है तो वह है हरजीत सिंग तो यह आपको यहाँ से याद रखना है उसके बाद 20 डांक दिवस की अगर मैं बात करूँ तो 9 October को मनाया जाता है 9 October को मनाया जाता है 20 डांक दिवस नॉक्टूबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन Universal Postal Union UPU की स्थापना होई थी Switzerland में 1874 को इसलिए यह मनाया जाता है 9 October को 20 डांक दिवस देखिए अगर मैं बात करूँ जो पोस्टर सर्विसेज इसकी बात की जाए तो भारत में भी इसकी सुरुबात काफी पहले हो गई थी 1688 में मुंबई में पहला डांक घर खोला गया था यह आपको एक मात्र तेरता हुआ पोस्ट आफिस कहां पर है तो यह है स्री नगर में और जो की डल जील पर बनाये हुआ है तो यह आपको याद रखना है यह दुनिया का एक मात्र तेरता हुआ पोस्ट आफिस है तो काफी important question हो जाता है तो याद रखेगा इसके अलावा बिस्व अंत्रिक्च सप्ता जो था 2020 के लिए इसकी इसवार की थीम क्या थी तो इसकी इसवार की थीम थी satellite improve life ठीक है satellite improve life तो satellite तो आप जानती है करतिम उबग्र है इनको बोला जाता है इसके बाद वन्य जीप सप्ता 2020 जो था दो से आठ अक्टूबर तक इसको मनाया गया और इसकी इसवार की थीम थी roar ठीक है roar and revive exploring human animal relationship ठीक है यह इसकी इसवार की थीम थी उसके बाद world habitat day 2025 पांच अक्टूबर को मनाया गया और इसकी थीम क्या थी तो इसकी थीम थी housing for all a better urban future याद रखिएगा इसी के साथ हम बात करते हैं सरद्धानजलियों के बारे में तो सबसे पहले जो है कुवेट के सासक थे साविर अल-एहमद अल-सवा इनका निधन हो गया है ठीक है इनको आपको याद रखना है देखिए कुवेट जो है ना तारकाई का निधन हो गया है यह भी आपको याद रखना है केंद्य अभोकता मामलेवा खाद्य और सारवजनिक मंतरी राम बिलास पासवान जी का निधन हो गया है तो यह आपको ध्यान में रखना है इनका हाल ही में निधन हुआ है जिन न्यूज में थे, आपने अगर इनको देखा होगा, न्यूज में, 74 बर्स इनकी उम्र थी, इसमें उनका निधन हुआ है, नोबल पुरस्कार बिजेता साइन्टिस्ट मारियो मॉलीन का भी निधन हो गया है, ठीक है, यह भी आपको याद रखना है, देखिए इसके अला किस-किस को दिये गए हैं, वे आपको याद हो जाएंगे, तो उसके लिए हम अलग से एक बीडियो बनाएंगे, तो आप ऐसा ना सोचें कि हमने नोबल पुरस कार्स को इसमें कवर नहीं किया है, तो उनको हम कवर करेंगे, ठीक है, इसके बाद ख्याती प्राप्त सामाजि कारे करता, प्रोफेसर पुस्पा भावे, जिन्हें मुंबई में अरन लेडी के रूप में भी जाना जाता था, तो इनका निधन हो गया है, ठीक है, प्रोफेसर पुस्पा भावे, ठीक है, नागालेंड वा मनीपुर के पूर्वर राज्यपाल और CBI के पूर्वर निदे सक अस्बिनी कुमार का निधन हो गया है, ठीक है, अस्बिनी कुमार ये कौन थे तो ये नागालेंड वा मनीपुर के पूर्वर राज्यपाल और CBI के पूर्वर निदे सकते, ये आपको याद रखना है, दिगज, बॉलीवुड, अभीनेता, बिसाल आनन्द का भी निदन हो गया है, ठीक है, इसी के साथ अब हम बात करेंगे, जो हमारे कोशन आनसर्स हैं, उनके बारे में, हाल ही मैं, डिस्कबरिंग दा हेरिटेज ऑफ असम नामक पुस्तक को किसने लांच किया है, तो इसको लांच किया है, हमारे केंदरी उत्तरपूर्व छेतर बिकास राज् है, पर लिखी गई है, तो यह जो पुस्तक है, यह असम राजी के कुछ अंदेखे पहलियों के बारे में बर्णन करती है, असम राजी की भवता और उसकी महीमा का बर्णन इस उस्तक में किया गया है, तो काफी अच्छी पुस्तक है यह, इसके अलाबा, अगर मैं बात तो यह दिल्ली के अपुमक्यमंत्री है, इन्होंने गांधी जी की 151 वी जैनती पर बापुदा अनफॉर्गेट टेवल नामा के कॉफी टेवल बुक को इन्होंने लॉंच किया है, और इसी मौके पर फुट्प्रिंट अफ गांधी इन देली पर एक बैविनार व्यावज लिखी है, तो इनकी एक पहली बुक आई है, जो इन्होंने बच्चों के लिए लिखिये, बच्चों के लिए इनकी पहली बुक आई है, जिसका नाम है The Very Extremely Most Naughty Asuras Tale for Kids थीए, यह काफी अच्छी बुक है, तो यह लिखिए इन्होंने, ठीक है, इनका नाम क्या है, इनका न या आपको याद रखना है ठीक है इसीक साथ हम बढ़ते है हमारे अगले कोफिशन की तरफ हाल ही में जारी हाइस्ट पेड एक्ट्रेस की लिस्ट में सीर्स पर कौन रही है तो इसमें सीर्स पर रही है सोफिया बैरगेरा देखी इनके बारे में अगर मैं बात करूँ न तो यह है अमेरिकी टीवी सो मॉडरन फैमिली की अभी नेतरी रही है और अमेरिकास गॉड टैलेंट जो सो आता था उसके जज के रूप में भी इन्होंने कार किया है उसके रूप में पर सिद्धी प्राप्त है तो यह हाइस्ट पेड एक्ट्रेस की लिस्ट में सीर्स पर रही है तो अगर मैं बात यह जो लिस्ट है इसमें सेकेंड प्लेस पर कौन रहे है तो दूसरे नंबर पर रही है हॉलीवूड एक्ट्रेस एंजली जोली जिनके बारे आप काफ़ एच्छे से जानते ही होंगे थर्ड प्लेस पर जो रही है वह रही है गैल गैड़ ओर ठीक है जो गैल गैड़ दाना चाहिए हाली में इन्होंने फ्रेंच ओपन भी तो जीता है तो 2020 का नावमी ओसाका ने और यह कहां की है तो यह जापान की है इसीक साथ हमारा अगला कोश्चन हाल ही मैं Right Livelihood Award 2020 से किसे सम्मानित किया गया तो यह जो अवार्ड है इससे इन सभी चारों व्यक्तियों को सम्मानित किया गया और यह जो अवार्ड है ना यह स्टॉक होम्स में बेकल्पिक नोवल अवार्ड की रूप में भी जाना जाता है तो काफी इम्पूर्ट है याद रखिएगा अब अगर मैं इन व्यक्तियों के बारें बात करूं तो जैसे कि आपको पहले नंबर पे लेखे हुए दिख रहे हैं नसरीन सोतर डे तो यह कहां के हैं तो यह जो हैं यह हैं हिए इनको याद रखना है इसके बाद बलारूस के ऐला एस बल्याथ की इनको यह ऐब एमर्ग के लोट्टी कनिंगं वें इनको इससवार्ट से समानित किया गया USA के जो हैं वे हैं व्राइन स्टिवेंसन इनको यह सबॉर्ट से सम्मानित किया गया है तो यह चारों व्यक्ति हैं इनको आपको याद रखना है इनको यह अवार्ड समानता लोकतंत्र न्याय और सतंत्रता के लिए जो अपना योगदान दिया है उसके लिए इसा वार्ड से सम्मानित किया गया है तो उनको आप याद रखीगा सीख साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोश्चन की तरफ हाल ही में 2020 के सवच्च भारत प्रुसकारों की घोशना ही की गई है और इसमें सवच्च सुन्दर सावदा एक सोचाला अभियान में कौन सार राज्य सीर्स पर रहा है तो इसमें सीर्स पर रहा है गुजरात देखे दो अक्टूबर को गांदी जी की 151 जहनती थी इस मौके पर सवच्च भारत मिसन के 6 वर्स पूरे हुए और जल मंत्री गजंदर सींग सेखावद वजल राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया ने सवच्च भारत अवर्स की गोश्चना की और यह 3 कैटिगरी में दिये गए जिसमें से एक कैटिगरी है सवच्च सुन्दर सावदा एक सोचाला है इसमें सर्वसेस्ट राज्यों में गुजरात रहा टॉप पर सर्वसेस्ट जिला जो है वह रहा त्रुनेल वेली जो की तमिलाडू में है उसके बाद सर्वसेस्ट ब्लॉक के बारे अगर में बात करूँ तो वह रहा खाचरोद जो की मद्यप्रदेश में है ग्राम पंचायत के बारे में बात की जाए तो वह रहा चिन नौर ठीक है बात करूँ अगर सेकंड कैटिगरी में जा बाट दिये गए वह कैटिगरी कौन सी है तो वह समुदाए कि सौचाले अभियान ठीक है और इस स्रेणी में सर्फिस्ट राज की रूप में रहा उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश गरीव कल्यान रोजगार अभियान के लिए इसा वर सम्मानित किया गया है और उत्तर प्रदेश जी के आरे स्रेणी में टॉप पर रहा है और नौन जी के आरे स्रेणी में गुजरात टॉप पर रहा है अगर मैं बात करूँ सरफसेज जिले के बारे में तो वहरा प्रियाग राज ठीक है ग्राम पंचायत जो है वहरी गाँ जो की असम है यह आपको याद रखना है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ जो थर्ड केटिगरी थी वह कौन सी थी तो वह थी गंदगी मुक्त अभियान ठीक है बंगो सागर जो है यह इसका दूसरा संस्क्रण है बंगाल की उत्तर खाड़ी में चार से पांच अक्टूबर को इसका आवजन हुआ और इस दोरान सत्ह युद्ध अभियास नाविक कला विकास वा हेलिकॉप्टर संचालन का अभियास किया गया है इस कित अंतरगत अगर है बात करूँ यह जो अनियो अफसांस लिखे हुए है इनके बारे में जमेक्स 20 के बारे हम बात की जाए तो हाल ही मैं दूई बार से कि जापान भारत समुदर दूई पक्षी अभियास जमेक्स 20 का फूर्थ एडिसन का आवजन किया गया ठीक है अर अब सागर में इ इंटरेंटे याद रखना है मैं बात करूँ मालावार के तो इसके बारे में काफी बारे में बात कर चुके हैं यह होता है जापान इंडिया वा यूएसे के बीच में यह आपको याद रखना है और इस बार के लिए इंडिया ने मालावार के लिए उस्ट्रेलिया को भी आ जीत ली है तो इसको जीता है भारत के विश्नु सिवराज पंडेन ने अंतरास्टी ऑनलाइन सूटिंग चेंपेंशिप जो है यह इसका पांचवा संस्क्राण था इसमें 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता जीती है विश्नु सिवराज पंडेन ने इसके अलावा देखि जीती है दोनों ने गोल्ड प्राप्त किया है तो यह काफी गर्व की बात है जो याद रखिएगा इसके अलावा अगर मैं बात करूं यह जो प्रतियोगिता थी 10 मीटर यह राइफल प्रतियोगिता इसमें दूसरे स्थान पर रहे फ्रांस के 18 जर्मन यह आपको याद करूं वर्ल्ड's most influencing CMO की सूची में एक मात्र भारतिय रहे हैं रवी संथा नम ठीक है रवी संथा नम यह आपको याद रखना है ठीक है इसी कसांद हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोश्चन की तरफ हाल ही में किसे आर्वी आई के डिप्टी गवर्नर की रूप में अपोइंट किया गया है दिखिए आर्वी आई की डिप्टी गवर्नर की रूप में जुनको अपोइंट किया गया है उनका नाम है एम राजिसबर राव एम राजिसबर राव जी जो है इन्होंने जगा किस की लिए तो इन्होंने जगा लिए एनस बिस्वनाथन की देखिए पहले हम बात करते हैं जो structure होता है और वियाई का उसको बात करें तो इसमें एक governor होता है चार होते है deputy governor ठीक है जिनमें से एक की रूप में आपउइंट किये गए एक deputy governor की रूप में आपउइंट किये गए राजसवर राय है अब अगर मैं अन्य तीन के बारें बात करूं तो उनका नाम है M.D. Patra, B.P. Kanungo, M.A. Gen और ये चौथे नमबर के है M. Rajaswar Rao और जो governor है उनके बारें बात करें तो आप काफी अच्छे से जानते होंगे तो वे है 25 वे governor RBI के सक्ती का अंतिदास ठीक है आपको याद रखना है RBI का headquarter है Mumbai में इस्थापना हुई थी 1 April 1935 को यह आपको यहाँ से याद रखना है इसके अलावा जो आपको सारी के सारे options यहाँ पे लिखे हुए दिख रहे हैं उनके बारे में अगर मैं बात करूं तो केंदे सरकार ने तीन एकोनॉमिस असीमा गोयल जैंत आर बर्मा डॉक्टर ससांक भीले इन तीनों को मॉनिटरी पॉलिसी कमीटी का सदस्य की रूप में इनको चुना है तो यह तीनों आपको याद रखने है ठीक है इसीक साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोशन की तरफ हाल ही मैं IACC किसे Lifetime Achievement Awards से सम्मानित किया गया है तो इनके वारों अगर हम बात कि रहे हैं तो यह है रतन राटा जी IACC का फुल फॉर्म है इंडियो इंडो अमेरिकन चैंबर्स ऑफ कॉमर्स ठीक है यह इसका फुल फॉर्म है तो इंडिया और USA के Business License of समयनों ने महत्रों भूमी का निवाई थी वा ग्लोवर लीडर्सिप के लिए इन्हें Lifetime Achievement Awards से सम्मानित किया गया और ऐसा पहली बार हुआ है कि जब IACC ने किसी ब्यक्ती को Lifetime Achievement Awards पिरदान किया हो अच्छा IACC के भारत में रास्टी अध्यक्ष कौन है उनके बार में अगर हम बात करें तो वह है पूर्ण चंद्र राओ इसका Headquarter है मुंबई में अब अगर हम बात करूँ Any of Suns के बारे में तो नित्यानन्द नायक जो है इनको सरला पुरुषकार से सम्मानित किया गया संजे सिंग के बारे में आप जानते होंगे यह हम आदमी पार्टी के हैं इनको गांधी पुरुषकार से सम्मानित किया गया और केरला को मिला है इंडिया टुडे हेल्थ ग्री अबॉर्ड है आपको यहां से याद रखना है इस एक साथ हम बढ़ते हैं हमारा अगले कोशन की तरफ हाल ही मैं किस राजी की मसहूर मिर्च डले खुरसनी को जी आई टेक प्रतान किया गया तो यह सिक्किम राजी की मसहूर मिर्च है ठीक है इसको इस तानी भासा मैं डले खुरसीन के नाम से जाना जाता है और अगर मैं इसके बारें बात करूं तो यह दुनिया की सबसे तीखी मिर्चियों मैंसे इसको एक माना गया है बात की जारी ये सिक्किम की सिक्किम के सीम गौन है तो वह है पीएस गोल है और गवर्णर जो है वह है गंगा पर साध्याद रखीगा देखिए इसके अलावा जो आने जी आई टेक परदान किया गया बंडोली बनाना हरमल चीली इनको जी आई टेक परदान किया गया आपको याद रखना है इसके अलावा जमू कस्मीर की जो कस्मीरी केसर है उसको जी आई टेक परदान किया गया है यापको याद रखना है इसके लावा एक और राज है जिसके बारे मैं बात करना चाहता हूँ तो डेली-Mumbai Express बे जो है ना डेली-Mumbai Express बे के बारे मिन बात करूँ ना तो यहाँ पर भारत का पहला एनिमल ओबर पाथ बनाया गया है यह आपने एक पोस्ट देखियोगी जो हमारा इंस्टा का पेज है सफलता की सारती वहाँ पे यह पोस्ट डाली गई थी तो यह भी काफी important है तो इसको भी आप याद रखिएगा ठीक है इसीक साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले question की तरफ हाल ही में उत्तवर्दे सरकार ने जेवर एरपोर्ट के लिए किसके साथ करार किया है तो उत्तवर्दे सरकार ने 40 साल की अबदी के लिए जेवर में बनने वाले नोईडा इंटरनेशनल एरपोर्ट के डिजाइन बाद निर्माणबा संचालन के लिए जूरिक इंटरनेशनल एरपोर्ट के साथ समझोता किया है यह जो एरपोर्ट है यह एरपोर्ट पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्सिप के रूप में इसको बिक्सित किया जाएगा 2024 तक यह चालू होने की इसकी संभावना है ठीक है आपको याद रखना है अच्छा उत्तरप्रदेश के CM कौन है तो वह है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीवीन पटेल यह आपको याद रखना है इसके अलावा अगर मैं बात करूं जो अन्य अप्संस लिखे हो उनके बारे में तो भारतिय बिमापत्न प्राधिकरान ठीक है सौ प्रतीसत सौर उरजार से चलने वाला एयरपोर्ट इसके अलावा अगर मैं बात करूं इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसके बारे में बात की जाए वह चालू कर दिया है और जो सित्वे है भारत उसका संचालन करेगा ठीक है यह म्यानमार में स्तित है एक बंदरगा है यह आपको याद रखने इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोश्चन की तरफ हाल ही में किसे नीदरलेंड में भारती राजदूत की रूप में नियुक्त किया गया है तो नीदरलेंड में भारती राजदूत की रूप में जिने नियुक्त किया गया है उनका नाम है प्रदीप कुमार राबत ठीक है इनके बारे में बात करें देखी जो नीदरलेंड है जो capital है वह है Amsterdam और जो currency है वह है euro यह आपको याद रखना है अगर मैं बात करूँ अने options के बारे में तो Sweden में भारत के राजदूद बने हैं तनमय लाल ठीके याद रखीगा इसके अलावा National Human Rights Commission जो है इसके मां सजब बने हैं विबंदर पिर्धान याद रखीगा मैं बात करूँ इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के MD CEO कौन बने है तो वह बने है जे वैंकट रामू याद रखीगा इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले question की तरफ हाल ही में किसने रहतांग में बनी अटल सुरंग देश को समर्पित किया देखिए यह काफी important question हो जाता है बैसे तो आप इनको जानते ही है प्रदान वैंति नेंद्र मोदी जी ने यह सुरंग है इसका उद्गाटन किया है काफी फोटोज आपने इनके देखे होंगे लेकि और यह 10,000 feet की उंचाई पर बनी दुनिया की सबसे लंबी highway tunnel है यह आपको याद रखना है अगर कभी-कभी इसकी लंबाई भी पूछ ली जाती है तो इसकी लंबाई है 9.02 km याद रखेगा 9.02 km यह इसकी लंबाई है यह आपको यहाँ से याद रखना है और यह जो tunnel है य यह border road organization ने इसको बनाया है यह भी आपको याद रखना है इसके लावा अगर मैं बात करूँ अन्य options के बारा में देखिए यह भी हमारे current reference के questions ही यह भी मैं आपको याद इसलिए दिला देना चाहता हूं क्योंकि आप options को हलके में ना लें देखिए अब यहाँ पे आपको देखेंगे प्यूस गोयल जी के बारे मैं बात करूँ तो प्यूस गोयल जी ने consumer affairs ministry का अतरित प्रवाल इनको दिया गया है यहाँ रेल मंत्री है अरविंद केजरिवाल जी के बारे में बात की जाए तो अरविंद केजरिवाल जी ने युद्ध प्रदूसर्ण के बुद् डेस्टेशन कर दिया गया यहाँ आपको यहाँ से याद रखना है इसीक साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले question की तरफ हाल ही मैं किस राज्य सरकार ने digital सेबा सेतु कारेकरम की शेरुबात की है तो इसकी शेरुबात की है गुचरात राज्य सरकार ने गुचरास सरकार ने ज शगुदा हजार ग्राम पंचायतों में अप्टिकल फाइवर नेटवर्क से उनको जोड़ा जाएगा है ना गुजरात की बात हो रही है तो गुजरात के सीम है बेजय रूपानी गवर्नर है आचारिय देबरत यह आपको याद रखना है अब अगर मैं बात करूं अन्य आप क्रितक गिता पॉर्टल को लॉंच किया है क्या लॉंच किया समना है क्रितक गिता पॉर्टल बेस्ट वंगाल के बारें बात की जाए तो बेस्ट वंगाल ने पत्ष्री अभियान की शुरूबात की है इसके अलावा मैं एक और राज के बारें बात करना चाहता हूं मेगाल है इसी साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोशन की तरफ हाल ही में भारती कपास का पहला ब्रेंड वा लोगो लॉंच किया गया है तो इसको किस ने लॉंच किया है देखिए इसको लॉंच किया है हमारी केंदरी कपडा मंतरी इसमरती इरानी ने अगर आप लोगो की बात करें तो यह logo जैसा कि आपको दिख रहा है कस्तूरी कॉटन इंडिया यह logo लॉंच किया गया और दूसरे कापास डे जो था उसके अपसर पर इसको लॉंच किया गया है अब भारत का जो प्रीमियम कापास है वैं बिसुभर में कस्तूरी कापास के रूप में जाना जाएगा और द दुनिया में सबसे बड़ा कापास का अभोगता है और उत्पादक है दूसरे नंबर का ठीक है दोनों अलग-अलग है याद रखीगा अच्छा कॉर्टन कॉपरेशन ऑफ इंडिया के बारें बात करें तो इसका हैट कॉर्टर कहां पर है तो यह मुंबई में स्थापना 1970 में बात अगर मकरू अन्य उप्संस के बारे में तो एमे गनपती जी के बारे में बात करें तो इन्हें नागरिक उड्डियन्स रुक्चा ब्यूरो का महा निद्देशक की रूप में उनको आप जानती होंग यह हमारे बिदेश मंत्री है इनकी बात इसलिए की जा रही ह से Association of Mutual Fund in India AMFI के अध्यक्चब नियुक्ति किये गए है यापको याद रखना है इसी साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोशन की तरफ हाल ही में किसे जौर्डण का नया प्रधानमंत्री नियुक्ति किया गया है देखे जौर्डण के जो किंग है अब्दूलला दूति इवन एई थूसेएं इन्होंने किनग के निती सला कार बिसर अल खसाब ने इनको जौर्डण के नय प्रधानमंत्री के रूप में इंको appoint किया यापको याद रखना है इसके लावा बात की जारी है जॉर्डन की तो जॉर्डन की जो capital है वह है अमान और जो currency है वह है जॉर्डनी दीनार याद रखीगा इसके लावा अगर मैं बात करूं अन्य options के बारे में देखिए कुवेट के नए crown prince जो है वह कौन बन गए है तो वह बन गए है सेख मसाल अल एहमद अल जवर अलसवा यह आपको याद रखना है काफी बड़े नाम होते हैं इसके अलावा एक और important question यह बनता है जो Finland है ना Finland में एक दिन के लिए आईवा मोटो को परधान मंत्री बनाया गया था इंस्ट्राग्राम पर जो पेज है वहाँ पर इस पोस्ट को share किया गया था इनकी फोटो के साथ तो यह आपको याद हो काफी important हो जाता है महिला ससकती करण के लिए यह किया गया है बात मैं करूं उत्तरप्रदेस के बारे में तो उत्तरप्रदेस गरीब कल्यान रोजगार अभियान के तहते जीते हैं आठ आवार्ड्स यह आपको यह उत्तरप्रदेस से याद रखना है इसके साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले कोशन की तरफ हाल ही में कौन SBI के नए chairman बन गया है देखी काफी important question है कभी कभी क्या होता है कि जो पुराने chairman है वह तो आपको याद होंगे रजनिस कुमार तो आप जल्दे से उनको लगा के आजाएंगे option में देखके तो आपको नहीं करना है chairman अब जो बने हैं वह हैं दिनेस कुमार खारा ठीक है इनके वारें बात करें तो भारती state bank के नए chairman group में उनका पॉइंट किया गया है और रजनिस कुमार जी की है जगा लेंगे तो याद रखिए कर रजनिस कुमार नहीं लगाना है कभी कभी हो जाती है या गलती है इसलिए में अता रहा हूँ लेकिए SBI की स्थापना हुई थी एक जुलाई 1955 को और SBI का जो हेटकॉर्टर रवे है मुंबई में इसके अलावा अगर मैं बात करूँ अनियो अपसंस के बारे में तो SBI ने चरण जीतर जो आत्रह है इनके बारे में बात की जाए तो इनको अपना नया chief finance officer बनाया है CFO chief finance officer बनाया है ठीक है यह आपको याद रखना है इसके अलावा अब अगर मैं बात करूँ तो RVI ने जमू कस्मीर बैंक के CMD RK चिपबार जो आपको लिखा हो यहाँ पर दिखेंगे राजेस के चिपबार इनको इनका जो कारेकाल है उसको 6 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है ठीक है यह आपको याद रखना है और इस रो के बारे में अगर में बात करूँ यहाँ कि किया है तो इसका निर्मान किस ने किया है ठीक है तो इसका निर्मान किया है Defense Research Development Organization DRU ने उडिशा तट के बाला सौर में सतह से सतह पर मार करने वाली परमानू सक्षम बैलिस्टेल मिसाइल सौर के नए संस्क्रान का सफल परिक्षन हुआ है और अगर मैं बात करूँ इसकी छमता क्या रहेगी तो यह 800 किलोमीटर की सीमा तक लक्ष को गिरा सकती है तो काफी ताकत बर है अगर मैं बात करूँ DRU की बात हो रही है तो इसके अध्यक्ष कौन है तो यह है G-37 Reddy Headquarter है Delhi में बात की जाए अगर मैं बात करूँ जो और उपसंस लिखे हो उनके बारे में देखिए बात की जाए रूस की ठीक है तो रूस ने टी सिरकोम हाइपर सौनिक मिसाइल का सफल परिक्षन किस ने किया है सफल परिक्षन किया है रूस ने अब मैं बात करूँ चीन यहां पर लिखा हूँ आपको देखेगा तो चीन दुनिया का पहला जो एस्ट्रोइड होते है ना एस्ट्रोइड माइनिंग रोबोट अंद्रिक में भेजेगा मतलब कि यो एस्ट्रोइड है वहाँ पर यह खुदा ही करेगा और पता लगाएगा कहीं बैग् ना चावला के नाम पर कारगो स्पेसक्राफ्ट को लॉंच किया यह आपको याद रठाना है ठीक है किसमें लॉंच किया है ना साम इसी के साथ हमारी यह वीडियो यही पर समाप्त करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको जढ़ा ज़ादा लाइक और आने वाले एक्जाम्स के लिए तो यह important है ही तो उन तक यह वीडियो पहुंचाईए जिनको इसकी जरूरत है और आप भी इसको दो तीन बार देखिए आप notes यू बना सकते हैं इसीक साथ हमारी वीडियों ही पर स्वाप्त करते हैं फिर मेल तेंड उसतों जाएंड़